बेस्ट मोटिवेशनल हिंदी स्टोरी। एक दिन एक आदमी ने अपनी जिंदगी से परेशान होकर आत्महत्या करने का मन बना लिया। उसको और जीने का कोई मतलब नहीं दिख रहा था। उस आदमी ने लास्ट बार भगवान से बात करने की ठानी। उसने भगवान से पूछा, प्यारे भगवान, मुझे कोई एक अच्छा सा कारण बता सकते हो आत्महत्या नहीं करने का? भगवान ने जवाब दिया, अपने आसपास देखो। क्या तुम घास और बांस को देख रहे हो? जी, बिल्कुल देख रहा हूँ, आदमी बोला। भगवान बोले, जब मैंने घास और बांस के बीज बोए थे, मैंने उनकी बड़ी देखभाल की। मैंने प्रकाश दिया, मैंने पानी सींचा, घास बहुत जल्दी जमीन से निकलकर बढ़ने लगी और जल्दी ही जमीन को हरी भरी कर दिया। लेकिन बांस के बीज से अभी कुछ भी नहीं निकला। फिर भी मैंने उस पर हार नहीं मानी। मैं लगातार पानी देता रहा। दूसरे साल घास बहुत ही अच्छी और भरपूर हो गई, लेकिन बांस के बीज से कुछ नहीं निकला। मैंने फिर भी उस पर हार नहीं मानी। तीसरे साल भी बांस के बीज से कुछ नहीं निकला। तभी चौथे साल जमीन से एक छोटा अंकुर उभरा। घास के मुकाबले ये कुछ भी नहीं था, यानी कि ये बहुत छोटा था। लेकिन सिर्फ छह महीनों में बांस सौ फीट तक लंबा हो गया। इसने अपनी जड़ों को फैलाने और मजबूत बनाने में तीन साल लगाए। इन जड़ों ने बांस को मजबूत बनाया और वो दिया जो इसको जीवित रहने के लिए जरूरी था। भगवान ने आगे और कहा, प्यारे बालक, मैं अपने किसी भी जीव को या रचना को इतनी चुनौतियां ही देता हूं जो वो सहन कर पाए। क्या तुम जानते हो, अभी जो भी तुम चुनौतियों का सामना कर रहे हो, वो वास्तव में तुम्हें अपनी जड़ों को मजबूत करने के लिए है। मैंने जिस प्रकार बांस की देखभाल नहीं छोड़ी, उसी प्रकार मैं तुमको भी अकेला नहीं छोड़ूंगा। अपने आप की किसी से तुलना मत करो। बांस का घास की तुलना में एक अलग उद्देश्य है, फिर भी वे दोनों जंगल को सुंदर बनाते हैं। तुम्हारा समय भी आने वाला है और मुझे पता है यह जरूर आएगा। तुम बहुत ऊपर उठोगे, भगवान ने उस आदमी से कहा। कितना ऊपर मैं उठ सकता हूँ? उस आदमी ने पूछा। जितना तुम चाहो उतना, और महान बनके मेरी शोभा बढ़ाओ, भगवान ने कहा। वो आदमी वापस आ गया और दुगुने उत्साह के साथ अपनी जड़ें मजबूत करके महान बन गया। दोस्तों, आशा है इस कहानी की हर एक लाइन आपकी मदद करेगी। और याद रखे, कभी हार नहीं माने, कभी नहीं, कभी भी नहीं। याद रखिए, ईश्वर हमेशा हमारे साथ हैं। कैसी लगी ये कहानी हमें कमेंट के द्वारा जरूर बताएं। दोस्तों, कैसी लगी ये कहानी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। और भी बहुत सारी हिंदी नैतिक कहानियाँ, नैतिक शिक्षा की कहानियाँ, मोटिवेशनल कहानियाँ, अच्छी अच्छी कहानियाँ और प्रेरणादायक कहानियाँ पढ़ने के लिए यहाँ विजिट करें। आपका इस धाकड़ बातें ब्लॉग पर आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।